नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। ऐसा क्या बोलूं कि तेरे दिल को छू जाए, ऐसी किससे दुआ मांगू कि तू मेरा हो जाए। तुझे पाना नहीं तेरा हो जाना है मन्नत मेरी, ऐसा क्या करूं कि ये मन्नत पूरी हो जाए। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी बधाई हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सफलता का एक मूलभूत नियम है कि आप अपनी गलतियों के साथ साथ दूसरों को गलतियों से भी सिखाते चले और आगे बढ़ें। महान कार्य को करने का यही तरीका है कि आप उसे पसंद करें जो आप करना चाहते हैं। जब तक किसी काम को हम शुरू नहीं करते तब तक वह काम नामुमकिन ही लगता है। इसलिए आप भी यूं हाथ पर हाथ धरकर मत बैठे रहो, लग जाओ अपने काम पर, सफलता दूर नहीं है आपसे। कल को आसान बनाने के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करनी ही पड़ेगी। सपने देखने वालों के महान सपने हमेशा पूरे होते हैं। जमाने में वही लोग हम पर उंगली उठाते हैं जिनके हमें छूने की औकात नहीं होती। जिन्हें शौक था अखबारों के पन्नों पर बने रहने का, वक्त गुजरा तो रद्दी के भाव बिक गए। जरूरी नहीं कि हम सबको पसंद आए, बस जिंदगी ऐसे जियो कि रब को पसंद आए। इज्जत, मोहब्बत, तारीफ और दुआ मांगी नहीं जाती बल्कि कमाई जाती है। दुनिया की हर चीज ठोकर लगने से टूट जाती है, एक कामयाबी भी है जो ठोकर लगने से मिलती है। मत भागो किसी के पीछे, जो जाता है उसे जाने दो, आएगा वही वापस लौटकर, खुद को जरा कामयाब तो होने दो। मुस्कुराने की आदत डाल लो, क्योंकि रुलाने वालों की कमी नहीं है। अगर अपनी औकात देखनी है तो अपने बाप के पैसों का इस्तेमाल करना छोड़ दो। मैं रात भर जन्नत की सैर करता रहा यारो, आंख खुली तो देखा माँ के कदमों में था। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग यानी कि लकी कलर रहने वाला बैंगनी और शुभ अंक यानी कि लकी कलर रहेगा नंबर एक। आज का जो दिन है वो आपके लिए नई प्लानिंग्स की शुरुआत करने का प्रयास करने का है, यानी कि नई प्लानिंग्स कीजिए अगर आप कुछ करना चाहते हैं। आपको दोस्तों और सहयोगियों का भी इसमें पूरा समर्थन देखने को मिलेगा, खासकर आपके माता-पिता का। आज अपनी योग्यता में बढ़ोतरी कर सकते हैं, नए बिजनेस या करियर ऑप्शन के लिए भी सोच विचार कर सकते हैं। आपको लोगों से बेहतर सलाह और सहायता भी मिल सकती है। जीवन में कुछ तरक्की होने के योग भी नजर आ रहे हैं। आपको किसी भी कार्य क्षेत्र में नई जिम्मेदारी मिलने के योग भी बन रहे हैं।
संभव है कि आज आपको कुछ आर्थिक तरक्की भी हासिल हो जाए, ये आपके लिए बहुत ही शुभ फलदायक साबित हो सकता है। इसी के साथ ही आज परिवार में कोई मांगलिक कार्य जैसी योजनाएँ बन सकती है, जिससे जो है घर का माहौल जो है खुशनुमा रहेगा, प्रसन्नता हरदम दिल में छाई रहेगी। आपका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है आपके लिए नई उपलब्धियों का कारण बन सकता है। प्रतिष्ठित लोगों से संपर्क काफ़ी ज़्यादा मज़बूत बनेंगे, नए कॉन्टैक्ट से जुड़ सकते हैं आपके साथ, जो कि आने वाले समय में बहुत ही लाभदायक हो सकता है, खासकर आपके बिज़नेस में। इसी के साथ ही जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स के रिज़ल्ट बहुत ही बढ़िया नज़र आएँगे आपको, उससे आप सहमत होंगे। ध्यान रखिए कि आय के जो साधन है वो बढ़ने के साथ साथ खर्चों की भी स्थिति बनी रहेगी, इसलिए चादर देखकर पैर पसारिए, जिसकी वजह से आर्थिक स्थिति डगमगा सकती है। इसलिए ज़्यादा जेब को है वो ढीली करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वही चीज़ बाय कीजिए जो ज़रूरी है, इसलिए बजट बनाकर चलना बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ में आज गुस्से और अपने ईगो एटीट्यूड पर भी काबू रखना होगा, वरना परिस्थितियाँ बिगड़ सकती है, खास तौर पर परिस्थितियाँ आपके बॉस के साथ। इसके अलावा आज का दिन आपके लिए कुछ चीज़ों में काफ़ी पॉजिटिविटी लेकर भी आने वाला है। फिर भी परिस्थितियों में हो रहे बदलावों को देखते हुए आपको थोड़ा सतर्क भी रहना ज़रूरी है। आर्थिक स्थिति जो है वो बेहतर रहने और आय के नए स्रोत बनने के भी पूरे योग नज़र आ रहे हैं। साझेदारी से आज आप काम करने पर आपको काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। अगर आप किसी चीज़ में इन्वेस्टमेंट करने के बारे में विचार बना रहे हैं तो आज का दिन बहुत ही बढ़िया रहेगा उसके लिए। आज आप पूरी मेहनत और परिश्रम से एक एक कार्य को पूरा करने में सक्षम रहेंगे। वहीं आज आने वाले दिनों में की प्लानिंग्स भी कर सकते हैं। किसी पर्सनल दोस्त का सहयोग आपकी हिम्मत और हौसले को भी बढ़ा सकता है। मोबाइल या फिर ईमेल, उसके ज़रिए जो है कोई आपको शुभ समाचार मिलने के योग नज़र आ रहे हैं। आज अगर कोई राजकीय या कोर्ट से रिलेटेड कोई मामला चल रहा है तो आज सावधान रहने की ज़रूरत पड़ सकती है आपको। इससे रिलेटेड किसी बात को लेकर तनाव की स्थितियाँ उत्पन्न हो सकती हैं, ऐसे संकेत कर रहे हैं आपके सितारे। और अपने शुभ चिंतकों की सलाह पर आज आपको खास तौर पर अमल करना ही होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के बिज़नेस और करियर की। तो बिज़नेस और करियर कहता है कि अगर कोई राजकीय या फिर कोर्ट से रिलेटेड कोई मामला चल रहा है तो उस पर आपको ध्यान देना होगा। बता सके कि आज आप अपने बिज़नेस पर फोकस करें, बल्कि आपको बैलेंसिंग करनी होगी। दूसरों की सलाह पर विचार करना आपके लिए जो है मुश्किल हो सकता है, लेकिन आप जो है सलाह लेकर ही सारे फैसले कीजिएगा। नौकरी में अपने काम पर पूरा फोकस भी करना होगा। किसी वजह से अधिकारियों से डांट भी सुननी पड़ सकती है। नए बिज़नेस या फिर साझेदारी के लिए समय बहुत ही बढ़िया कहा जा रहा है। लाभकारी परिस्थितियों का निर्माण बन रहा है।
आज व्यवसाय और नौकरी में कुछ परिवर्तन लाने की ज़रूरत है। अपने आप को जो है आप लेटेस्ट बनाइए और आप इसमें सफलता भी हासिल कर पाएँगे। आपकी योग्यता और काबिलियत खुलकर लोगों के सामने आएगी। लोगों के संपर्क आपके लिए काफ़ी आर्थिक रूप में फ़ायदेमंद होने वाले हैं। तैयारी करनी होगी आपको। कार्यक्षेत्र में भी आज आपका बहुत ही ज़्यादा सम्मान बढ़ सकता है। खासकर आज राजकीय तौर पर आपको कोई बड़ा तोहफा मिल सकता है। खुद की तरक्की और आर्थिक दृढ़ता के लिए विचार कर सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर आप जो है किसी शेयर मार्केट में जो है पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ज़रूर कीजिए। आज का दिन बहुत बढ़िया है इसके लिए। लेकिन लेकिन इसके साथ ही आपको इसके बारे में भरपूर मात्रा में सलाह लेनी होगी, उस पर विचार विमर्श करना होगा कि कौन से शेयर खरीदना है और कौन सा नहीं खरीदना है। इसके लिए अगर आप किसी एक्सपर्ट की राय लें तो ज़्यादा बेहतर परिणाम आज आपको देखने को मिल सकते हैं। और याद रखिएगा कि अगर आप लॉन्ग टाइम पर इन्वेस्ट करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आज की जो है लव लाइफ की तरफ़। तो आज की लव लाइफ कह रही है कि जीवन साथी और परिवार के साथ जो है शॉपिंग और मौज मस्ती में आप काफ़ी टाइम स्पेंड कर पाएँगे, जिसकी वजह से वातावरण बहुत ही खुशनुमा और बहुत ही सुहावना बनता नज़र आएगा। प्रेम संबंधों को भी पारिवारिक सहमति मिलने और अधिक प्रगाढ़ता मिल सकती है, इसलिए बहुत ही शुभ संकेत नज़र आ रहे हैं। आज आप किसी की तरह आकर्षित भी हो सकते हैं। अपनी भावनाओं को जो है व्यक्त करने के बारे में विचार कीजिए। प्रपोज करने के लिए आज बहुत ही बढ़िया दिन कहा जा सकता है। वहीं आज जीवन साथी के साथ आपका रिश्ता पहले से ज़्यादा मज़बूत और रिश्ते में संतुलन बना रहेगा। प्रेमियों के लिए भी समय बहुत ही बढ़िया, अच्छे संकेत कर रहा है। आज जो है पारिवारिक सहयोग और सुख शांति तो मिलेगी ही, लेकिन विवाह उत्तर संबंध किसी प्रकार की परेशानी का कारण बन सकता है। इसलिए आज आपको सावधानी भी बरतनी चाहिए। बात करते हैं आज के स्वास्थ्य यानी कि हेल्थ के बारे में। तो सेहत कहती है कि कभी कभी डिप्रेशन जैसी स्थितियाँ आज बन सकती है, लेकिन ध्यान देंगे तो पता चलेगा कि स्थिति इतनी भी गंभीर नहीं थी जितना आपने टेंशन ले रखी थी। तो ध्यान रखिएगा इस बात का। अगर किसी तरह की एलर्जी की शिकायत है आपको, स्पेशली स्किन एलर्जी की, तो आज आपको थोड़ा सावधान रहना होगा। हो सके तो आज डॉक्टर से परामर्श इसके बारे में ज़रूर लीजिएगा। पेट से रिलेटेड समस्याओं के प्रति आज आपको थोड़ा सावधानी बरतनी पड़ सकती है। रक्तचाप संबंधी यानी कि ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कत भी आ सकती है। इसलिए जो है आज आपको दिमाग पर ज़्यादा ज़ोर देने की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि समय समय पर आज आपको आराम लेते रहना होगा, वरना आप कुछ ज़्यादा ही टेंशन ले लेंगे।
तो ये बात की हमने स्वास्थ्य की बात करने वाले हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है माँ भगवती के मंदिर या फिर घर में, अगर आपके घर में उनकी फोटो है तो उनको लाल चुनरी अवश्य चढ़ानी चाहिए। इसी के साथ ही जो है अगर आप मछलियों को दाना डालते हैं, कबूतरों को दाना डालते हैं या फिर कुत्तों को रोटी खिलाते हैं तो इससे आपके आर्थिक जीवन पर, आपकी सेहत पर बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। इसलिए ये उपाय आप ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।